प्रवावेत लाकों का इनरेक्शन करके साथ ही कामवर यात्र का भी जाय जालेंगे इस दोरान मुख्य मंत्री बैटकर ववस्ताओं की भी समिक्षा करेंगी मुख्य मंत्री योगियात इतना शुकरवार को सहरन पोर जनपत के दोरे पड़ाएंगी वो बाड़ ग्रस्त छेत्र को वो बाड़ ग्रस्त छेत्रों का हवाई इंडिरेक्शन करेंगी साथ ही कावर यात्रा कभी जाए जलेंगे सेम के जनपद में बीते पांच दिनों से भारी बारिश के चलते यमना समीत तमाम नदियों में उफान है जिस कारण जनपद में करीब 30 और महानगर में 13 कॉलनगया भारी जल भराव के चलते बाड की चपेट में है साथ ही इन दिनों कावर यात्रा चल रही है जो अब अपनी अंतिम चरण में पहुँच गई है ऐसे में अचारक मुख्यमंत्री योगी याधितनाज जनपद के दोरे पर आ रहे है सूबे के मुख्यमंत्री योगी याधितनाज शुकरवार को सारनपुर आएंगे वे बार गरस्त चेत्रों का हवाई निरक्शन करेंगे यहाँ अधिकारियों के साथ बैठक के उपराद वे सारनपुर से लेकर गाजियाबाद तक बार प्रवावे चेत्रों के साथ ही कावर यात्रा मार्ग का हेलिकॉप्टर द्वारा हवाई निरक्शन करेंगे मुख्य मंत्री योगी आदितना शुकरवार दुपहर एक बचकर पंदरा मिनिट पर वायू यान द्वारा सरसावा एरपोर्ट पर पहुंचेंगे यहां से हेलिकॉप्टर द्वारा जन्पद में बार प्रवावी छेतरों का हवाई निरेक्शन करते हुए सारनपुर पुलिस लाइन में देड़ बच्री आएंगे यहां से वे जेवी जैन डिक्री कॉलिज में बार राहाष शिवे का निरेक्शन कर यहां राहत कारेओं का जायजा लेंगे यहां से पुलिस लाइन आएंगे और सवागार में जन प्रितने दियों और पर्शासनिक अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे बैठक के उपरान तीन बचकर दस मिनिट पर पुलिस लाइन के हली पेट से हलीकॉप्टर से रवाना होंगे मुख्य मंत्री हेलिकॉप्टर द्वारा बाड़ प्रवावे छेत्रो और कावर यात्रा मार्ग हवाई कनरक्षन करते हुए हिंड़न एरपोर्ट गाजियबाद जाएंगे